हे दोस्तों, हाय, क्या हाल है? और बड़ी प्रसन्नता हो रही है हमें कि आप लोगों को फिल्म नॉलेज हब काफ़ी मदद कर रहा है। वो तमाम सीक्रेट जानने के लिए, वो तमाम इंडस्ट्री किस तरह काम करती है, वो इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मदद कर रहा है। और दोस्तों, आप लोगों को और एक बात कह दूं, अगर आप ईमेल कर रहे हो या फिर कमेंट कर रहे हो, आप कमेंट करो, कहीं पे भी कमेंट करो चलेगा, उसमें कोई इश्यू नहीं। ये कमेंट एक टीम पढ़ती है और टीम फॉरवर्ड करती है प्रोफेशनल टीम के पास। वो बैठते हैं, वो एनालाइज करते हैं, फिर रिस्पॉन्स करते हैं, तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। जब भी आप सवाल पूछो, टॉपिक रिलेटेड सवाल पूछो। टॉपिक रिलेटेड सवाल यानी कि मान लीजिए मैंने पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में टेरिटोरी के बारे में बताया, तो आप टेरिटोरी रिलेटेड रिलेटेड सवाल पूछो, आपको जवाब मिलेगा। आप टेरिटोरी रिलेटेड सवाल ना पूछ के आप पूछते हो कि screenwriter को आज के तारीख में कितना पेमेंट मिलता है, ये पॉइंट है ही नहीं। इंडस्ट्री में जो डिजर्विंग बंदा है उसको पेमेंट बहुत ज़्यादा मिलता है, आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते। ठीक है, जो स्ट्रगलर हैं, जो स्ट्रगल कर रहे हैं, उस पोटेंशियल writer है, उनको मौका नहीं मिल रहा है, ये बात भी सच है। लेकिन जिनको मौका मिला है, जो डिजर्विंग है, उनको पेमेंट बहुत ज़्यादा मिलता है। तो ये जो कॉमन चीज़ें हैं, ये सवाल के जवाब आपको कभी मदद नहीं करेंगे, इसलिए इसलिए इस तरह का सवाल पूछना बंद करो। ठीक है, इससे आपका ही नुकसान होगा, क्योंकि हमारी टीम की तरफ से स्ट्रिक्ट डिसीजन ये ले लिया जा चुका है कि कोई भी सवाल पे जवाब नहीं दिया जाएगा। अगर टॉपिक टॉपिक रिलेटेड सवाल नहीं रहा तो उस पर आपको रिस्पॉन्स मिलेगा ही नहीं, तो आगे आपकी मर्जी। ठीक है, और दूसरा चीज़, सवाल जब पूछते हो तो स्ट्रेट टू द पॉइंट पूछो, जो सवाल है वो डायरेक्ट वही पूछो। नमस्ते सर, आपका ट्यूटोरियल अच्छा लग रहा है, ये लग रहा है, हम शुक्रगुजार हैं, आप इस तरह हमें सराह रहे हैं, हमारा हौसला, हमारी टीम का हौसला अफजाई कर रहे हैं, लेकिन इससे आपका नुकसान हो रहा है। आप स्ट्रेट टू द पॉइंट पूछो ताकि हमारी टीम को ये मदद मिलेगा और हमारी टीम क्वेश्चन को पर्टिकुलर प्रोफेशनल के पास ईमेल करने में मदद मिलेगा, फिर उनसे जवाब मिलेगा। फिर अगर यूट्यूब में आपने कमेंट किया तो यूट्यूब में आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा, और अगर W W dot film Shiksha dot in में अगर आपने कमेंट किया तो वहाँ आपको जो रिस्पॉन्स मिल जाएगा, और अगर आपने ईमेल किया तो आपको ईमेल के जरिए भी रिस्पॉन्स मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अभी टॉपिक में वापस आते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो है राइटिंग वर्सेस Film Writing। दोस्तों, मैं ऑलरेडी इसके बारे में हल्के से चर्चा कर चुका हूँ, अभी थोड़ा विस्तार रूप से चर्चा करूंगा कि आमतौर पे गलतफहमी ये होती है कि जो लोग कहानी लिखते हैं, जो लोग कविता लिखते हैं, जो लोग आर्टिकल लिख लेते हैं, उन लोगों को ये गलतफहमी है कि Film Writing बहुत आसान है। Film Writing उसी तरह का एक मीडियम है, उसी तरह का एक माध्यम है स्टोरी को एक्सप्रेस करने का, और इसमें कुछ सीखने लायक नहीं है। बस सीखना है तो सीन किस तरह लिखते हैं, वो थोड़ी बहुत है, आधे घंटे पंद्रह पंद्रह मिनट आधे घंटे में सीख लेंगे और इससे आप एक फिल्म writer बन जाओगे। ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। सबसे पहले मैं writer उन लोगों को मानता हूँ जिनका वोकाबुलरी स्किल बहुत अच्छा है, जिनका वोकाबुलरी जो बैंक है वो बहुत अच्छा है, जिनका शब्दकोश बहुत अच्छा है। कोई भी इमोशन को अगर एक्सप्रेस करना है तो वो बेहतर से बेहतरीन शब्दों का प्रयोग करके ग्रामेटिकल एरर के बगैर एक बेहतर सेंटेंस बना के एक इमोशन को एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसे कविता हो गया या फिर कहानी हो गया या फिर आर्टिकल हो गया। लेकिन फिल्म writer वो नहीं है। फिल्म राइटिंग craft जो है वो अलग है, बहुत अलग है। फिल्म राइटिंग craft के लिए शब्दकोश का अच्छा ज्ञान होना कंपलसरी है, ऐसा नहीं है। फिल्म राइटिंग एक craft है, राइटिंग एक आर्ट है। अगर आप कविता लिखते हो ये एक आर्ट है, स्टोरी लिखते हो तो ये एक आर्ट है, अगर आप novel भी लिखते हो तो ये भी एक आर्ट है। क्योंकि ये तमाम चीज़ें जब कोई भी एक रीडर पढ़ेंगे तो एक दुनिया रीडर के दिमाग में बनेगी। लेकिन जो फिल्म writer है वो उनको इस तरह लिखना होता है कि हम लोगों को पर्दे पे क्या दिखेगा उसको लिखना होता है। विजुअल स्टोरी टेलिंग इसे कहते हैं। फिल्म राइटिंग में हम लोग विजुअल स्टोरी टेलिंग मीडियम के साथ डील करते हैं। विजुअल स्टोरी टेलिंग अपने आप में एक अलग craft है, एक अलग व्यवसाय है। मैं आप लोगों को एक हल्का सा एग्जाम्पल देता हूं। मैं आपको बताता हूं विजुअल स्टोरी टेलिंग मीडियम का पावर क्या है। सबसे पहले दोस्तों इस बात पे गौर करो कि विजुअल स्टोरी टेलिंग में होता क्या है। मान लीजिए एक इंसान, एक क्लोजअप है जिसमें एक इंसान हंस रहा है, दूसरा क्लोजअप है एक पिस्तौल पॉइंट कर रहा है, और तीसरा क्लोजअप है वो वही इंसान अभी डरा हुआ है। तो इन तीन जो क्लोजअप्स हैं इसका अर्थ क्या निकल के आ रहा है, थोड़ा सोचिए। इसका अर्थ ये निकल के आ रहा है कि एक इंसान हंस रहा था, उसको किसी ने गन गन पॉइंट पे लिया और वो अभी डर गया है, राइट। बहुत सिंपल है। अभी मैं क्या करूंगा, इन तीनों विजुअल्स को जो फ्लो है वो बदल दूंगा। सबसे पहले हम लोग दिखाएंगे एक इंसान डरा हुआ है, ठीक है, और दूसरा क्लोजअप ये है कि एक पिस्तौल उसके ऊपर पॉइंट किया हुआ है, और तीसरा क्लोजअप है वो इंसान हंस रहा है। दोस्तों अभी ये मीनिंग बदल गया। अभी ये मीनिंग क्या है, अभी ये जो मीनिंग है, अभी इसका जो मतलब है वो मतलब ये हो गया कि ये जो गन जो पॉइंट किया है ये गन नकली है, राइट। इसका एक मीनिंग ये हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो विजुअल स्टोरी टेलिंग मीडियम का जो पावर है ये ये इंडिपेंडेंस एक देता है। और प्रोफेशनल्स, कई प्रोफेशनल्स यही सुझाव देते हैं कि फिल्म राइटिंग craft एक craft है, इस craft को कोई भी सीख सकते हैं। जो लिखना पढ़ना जानते हो वो कोई भी हो।
वो कोई भी किसी भी बैकग्राउंड से हो, वो लिख सकते हैं। शायद आपका शब्दकोश का भंडार अच्छा है तो शायद आप चार सेंटेंस में एक एक्शन आप लिखोगे। मेरा शब्दकोश का भंडार ठीक नहीं है तो मैं सात सेंटेंस में लिखूँगा, फ़र्क सिर्फ़ इतना आएगा। लेकिन हम लोगों ने किस तरह का एक विजुअल स्टोरी, एक विजुअल मीनिंग हम लोग एडॉप्ट कर रहे हैं, वो मैटर करता है। यही चीज़ फ़र्क लाता है एक फिल्म राइटर्स के बेस से दूसरे फिल्म राइटर को। ठीक है दोस्तों, चाहे आप story writing ले लो, novel writing ले लो, आर्टिकल राइटिंग ले लो, स्टेज प्ले राइटिंग ले लो या फिर Film writing ले लो, इन तमाम चीज़ों में जो कोर एलिमेंट है वो है प्लॉट। अक्सर जो इमेचर writer जो होते हैं, जो writer की तैयारी नहीं होती है, जो script, फिल्म की script बेचना चाहते हैं, वो इंडस्ट्री में स्टोरी बेचने के चक्कर में जाते हैं, लेकिन इंडस्ट्री तो स्टोरी पे डील करता ही नहीं है। हालाँकि समझाने के लिए कभी कभार इंटरव्यू वगैरह में कहते हैं कि हम फिल्म की स्टोरी अच्छी थी, लेकिन जो रियल टर्म है वो है प्लॉट। इंडस्ट्री प्लॉट के साथ डील करता है। पैसे जो इन्वेस्ट होते हैं वो प्लॉट पे इन्वेस्ट होते हैं। जिस फिल्म का, जिस फिल्म ने इतिहास रचा है उस फिल्म का प्लॉट एंगेजिंग था। प्लॉट, प्लॉट की एलिमेंट है। और प्रॉब्लम कहाँ पे है मैं आप लोगों को बताता हूँ, क्योंकि ये जो एजुकेशन सिस्टम है, फिल्म, फिल्म गाइडेंस जहाँ पे है या फिर फिल्म मेकिंग की जो ट्रेनिंग उपलब्ध होते हैं, वहाँ पे दिक्कत क्या है कि पाश्चात्यों में, वेस्ट में कई सारी किताब लिखी गई हैं, फिल्म script किस तरह लिखें, फिल्म डायरेक्शन किस तरह करें, और वही किताब को हम लोग फॉलो कर रहे हैं। इसमें कोई गलत चीज़ नहीं है, लेकिन दिक्कत कहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। विदेश में होता क्या है कि 10 में से 9 script एडॉप्टेड होते हैं, यानी कि एक प्लॉट ऑलरेडी एग्जिस्ट है, उस प्लॉट को एडॉप्ट करते हैं, फिर एक script तैयार होता है। चाहे आप novel ले लो, न्यूज़ आर्टिकल ले लो, या फिर कोई इंसिडेंट जो पास्ट में घटा हो उसका ले लो, तो तमाम चीज़ में प्लॉट ऑलरेडी एग्जिस्ट होता है, तो वो प्लॉट को अडॉप्ट करके script तैयार करते हैं। और जो एजुकेशन, जो फिल्म मेकिंग एजुकेशन वहाँ पे उपलब्ध है, वहाँ पे भी साफ साफ तौर पे ये कह दिया गया है कि मान के ये चलिए कि आपके पास एक प्लॉट है और आप script तैयार करना चाहते हो, तब आप कैसे करोगे, और फिर ये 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 फिर ये, इस तरह आपको script तैयार करना है। लेकिन भारत में माहौल ऐसा नहीं है, भारत में माहौल अलग है। भारत में 10 में से 9 जो फिल्म बनता है, या फिर कई बार 10 में से 10 जो फिल्म होते हैं वो ओरिजिनल प्लॉट पे बनते हैं, यानी कि पहले ओरिजिनल प्लॉट तैयार किया जाता है, फिर script लिखा जाता है, फिर फिल्म बनती है। और ये एक बहुत बड़ा गलत गलती कह सकते हैं या फिर बहुत बड़ा इश्यू कह सकते हैं। प्लॉट कंस्ट्रक्शन के बारे में मैक्सिमम प्लेस पे इसके बारे में जानकारी नहीं है। ये जानकारी आपको या तो किसी फिल्म डायरेक्टर को असिस्ट करके हासिल कर सकते हो, या फिर कोई बड़ी फिल्म स्कूल जो रेप्यूटेड फिल्म स्कूल है वहाँ पे आप जाके ये ज्ञान हासिल हासिल कर सकते हो। और यही वजह है कि हम लोग ने, हमारी टीम ने, जो picture stream creations and education की टीम ने ये तय किया कि इंडस्ट्रियल जो एक अप्रोच है उसके ऊपर उसको आधार बना के हम लोग ट्रेनिंग मुहैया कराएँगे, जिससे जो स्ट्रगलर है उनकी मेहनत कम हो। क्योंकि जब सेमिनार वगैरह में, वर्कशॉप वगैरह में हम जब स्ट्रगलर को मिलते हैं, बड़ा तकलीफ होता है कि वो लोग ये शिकायत करते हैं कि हमें मौका नहीं मिला, हम फिल्म स्कूल जा नहीं पाए और हमें ये ज्ञान कहीं पे मिल नहीं रहा। और और नुकसान होता है स्ट्रगलर का। जो स्ट्रगल स्ट्रगलर जब इंडस्ट्री में पाव रखेगा, सबसे पहले उसे ये नहीं पता होता है कि script पिच करते कैसे हैं, प्रोडक्शन कंपनी को अप्रोच किस तरह किया जाता है, अगर आप नरेशन देने जाओगे तो किस तरह नरेशन दोगे, आपका फ्लो किस तरह होगा, ये तमाम चीज़ों के बारे में कोई जानकारी नहीं होता है। और सबसे खास बात, script ब्लाइंडली डेवलप्ड रहता है, script के साथ एक रिश्ता नहीं होता है writer का। ऐसे अगर आपकी तैयारी होगी, आप मीटिंग के लिए जाओगे तो सबसे पहले, क्योंकि ये एक इंडस्ट्री है, तो इस तरह नहीं कहा जाएगा कि आपके script में दम नहीं है, मेरा टाइम वेस्ट मत करो, निकल जाओ, इस तरह नहीं कहा कह सकते कोई। आपको यही कहा जाएगा कि आप तैयारी करके आओ, या फिर इस तरह कहेंगे कि script पसंद है लेकिन और एक ड्राफ्ट बना के आओ। पाँच साल छः साल गुजर जाएंगे, आप समझ नहीं पाओगे कि गलती आपने कहाँ कर, कर दी थी। तो मूल बात यह है कि हमारी टीम से सलाह यही है कि अगर आप एक एस्पायरिंग Film writer हो और फिल्म script लिखना चाहते हो, इंडस्ट्री में बेचना चाहते हो, तो सबसे पहले हम लोग ये यकीन करते हैं कि आपके अंदर पोटेंशियल भरा हुआ है। और हमारा सलाह, हमारी टीम की सलाह आपसे यही है कि सबसे पहले Film script लिखी कैसे जाती है उसकी ट्रेनिंग हासिल करें। मैं आप लोगों को अगले वीडियो में और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ मिलता हूं। तब तक thank you.